बिस्विल्ला इर्वास्मा इर्वाहीव, सलाम वालेकुम दोस्तों NTS Test Master की जालियों से आप सबकूरने चैनल में फुछ हमदीर कहता हूं दोस्तों आज की वीडियो PST 2018 औरिगनल पेपर पार्ट 3 और आज से मैथिमेटिक पॉर्चन शुरू कर रहे हैं इससे पहले English पार्ट हो चुका है जिन दोस्तों ने वो पार्ट नहीं देके तो उनके लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पढ़े हैं दोस्तों को विजिट करके वाज कर सकते हैं दोस्तों वन्स अगेन आपको बताना चाहता हूं कि ये पेपर 2018 NTS का पेपर ता जो के आउट हो चुका था जिसकी वज़े से वो पेपर दुबारा हो चुका था इसके लवा मेरे चेनल पर जितने भी पीपा पेपर्स पड़े हैं P.A.T.K., D.M.T., A.T., S.T. Journal, S.T. Basics, Maths, Biochemistry उन तमाम के लिंक्स में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाले हैं दोस्तों जिन दोस्तों को चाहिए तो उनको विजिट कर सकते हैं इसके लवा मेरे पास बहुत ज़्यादा पेपर्स हैं उन तमाम को मैं वन बाई वन करकी अपलोड करने जा रहा हूँ जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को देखने के बाद लाइक करना और शेयर करना मत दूलिएगा तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्रिस्टन इंतिहाई अहम क्रिस्टन है यह के दोस्तों मैथिमेटिक पार्ट आज का क्रिस्टन इंतिहाई अहम क्रिस्टन है देखें क्रिस्टन नमर ट्विंटी सिक्स यह वालन हमाने पास question है question को जड़ा देखे rate of leveling of field is RS 2.5 किसी भी मेदान को या केक की हमवारी करने है labeling हमवार कर देना ठीक है और उसका rate जो है ना per square foot per square meter 2.5 वे है डाइर वे है आगे कहते हैं कि the field is trapezium trapezium shape का जो कहते हैं वो उसका शकल जो है वो trapezium है अभी बताता हूं कि trapezium shape किस तरह के होते है आगे पर देखते हैं कि at the bases of the field are 54 meter उसके bases दो bases होते हैं एक 54 meter है and other is 45 meter है और altitude altitude में गन्फिर्ट होना altitude height को कहते हैं altitude या height तुर्ण एक बराबर है altitude जो है वो 36 meter है 36 meter है then total expenditure is तो इस field को लेवल करने के total अखराजात कितने होंगे बास दोस्ट शिकाइच करते हैं कि आप time ज्यादा लेते हैं time तो इतना होता नहीं मैं चूंकि आपको समझाने के लिए करता हूँ otherwise इसी question को मैं जैस एक minute में हल करके दिखा सकता हूँ लेकिन पिर आप समझेंगे नहीं कि ये किस तरह है इसलिए मैं time ज्यादा ले रहे हूँ कि आप दोस्ट समझ जाएं time की परवान ना करें समझने की कोशिश करें अपने काम सिफ्ट को clear करने के कोशिश क्या करें तो चली इसी question को इदर मैं हल करने की कोशिश करता हूँ देखे सबसे पहले तो आपने shape ड्रा करना है ठीक है लेकिन जिन दोस्तों को आते हैं तो उस वक्त shape आपको shape करने की ड्रा करने की ज़रूद नहीं जस्ट आपको परमूला याद होना चाहिए और उसमें value part cut put करकी पोरन उसका हल तिकानना चाहिए में तो की समझा रहा हूँ तापकि इसलिए one हर stick को वजाहत से मैं बहुत बहुत करना चाहता हूँ कि ट्रेपिजियम का shape किस तरह का होता है तो ये देखे दोस्तों ट्रेपिजियम का shape जो है वो इस तरह का होता है देखे ये shape जो है न ये वाला इसको मैं उलेट करूँ ठीकिसम शेप इस तरह का ये क्लिपिजिम का शेप है ठीक है दोस्तों अब इसमें क्या है कि इसमें एक हाइट और बेसिस जो है इसके इसके मैं आपको बताता हूँ कि परसकर ये एक बेस है ये उपर वाला ये 45 मिर्टर है और नीचे ये बेस ये 54 मीटर है इसको 54 कर लेते हैं ठीक है और इसका हाइट फाइंट करने के लिए आपनों इसमें लाइन ड्रा करना है लाइन कैसे ड्रा करोगे देखे दोस्तों ये जहां तर ये एंगल मिलता है इस इसे शुट लाएं और नीचे इसको ड्रा करें सौरी उनस अगें देखें यह हमारे पास यह इसकी हाइट है तो हाइट हमारे पास कितना है हाइट जो हमें वो 36 मीटर है 36 मीटर यह अपने शेल डा की अब हमें पर्मूला की जुट है कि ट्रिपिजम का पर्मूला इसका एरिया हम पाइंड करूंगे तो एरिया को फिर वो रेट जो है ना उससे जरुब देंगे तो ट्रिपिजम का पर्मूला जो है ना एरिया पाइंड करने का area of tripism के लिए हमारे पास formula है देखे दोस्तों ये देखे परमुला हमारे पास है a plus b divided by 2 a plus b divided by 2 multiplied by height h इस परेमिलों के जरा देखें गौर से देखें इसको याद रखें बुर्णा नहीं आप देखें दोस्तों ठीक है a plus b divided by 2 multiplied by h a b इसके base है और h इसका height है अब इसमें क्या करने के footing value footing the values we will get अब इसमें value हमने foot करना है तो मैं जरा इसको copy करना है ठीक है तो देखें इसके हमने value foot करना है a की value हमारे पास 54 है a की value कितना है 54 है जैस्ता a की value 54 54 जमा 45 और h की value हमारे पास 36 है अब इसको उपर मजीद हम जमा करें इसको फिर मैं दोबार वान सगेंड कापी करूं ठीक है दोस्तों तो देखें जाए अब 54 और 55 को अगर आप जमा करें तो इससे आजाएगा 99 99 divided by 2 आजाएगा अब इसको 99 को अगर 2 से आप divide करोगे 99 divided by 2 तो इससे अंसर आजाएगा 40 यह 49.2 आएगा 49.5 आएगा ठीक है अब 49.5 को 36 से अपने जरब देना है इसको अगर आप 36 से जरब दोगी तो हमारे पास area आजाएगा इसको जरब देएगा तो इसको जरब में Excel में जरब देते हैं आलडी यह देखें यह देखें 49.5 जरब देटी सिक्स इस इकोल तो सत्रसों बायालिस सत्रसों बायास एटीटीटू यह ज़िए हमारे पास total area area गया अब हमारे पास rate क्या था rate अब ले दिन हमारे पास था 2.5 तो पाइब ता अब इसको अपने multiply करना है area के साथ by 2.5 इस इकोल तू अब इसको देखते हैं एक एक हजार साथ सो बियासी जरबी तू अशारियो पाँच तो चार हजार चार सो पच्छ बना गया दोस्तों चार हजार चार सो पच्छ पन तो यह हमारे पास total expenditure total expenditure अब दे फीड इस चार हजार चार सो पच्छ पन रुपे हैं अब देखें कि उसमें option हमारे पास कौन सा correct option है option C correct option इसमें option C है दोस्तों देखें कि आगे देखते हैं एक question है वो भी ज़रा तोड़ा मश्किल ज़ा लग रहा है question number 27 ज़रा देखें question number 27 a ladder of length चार मीटर एक ladder है सीड़ी है उसका length जो है न वो चार मीटर है is placed on a wall of height एक दिवार के साथ उसको लगा लिया और उस दिवार की height जो है वो दो मीटर है the distance between the base of the wall and the lower hip of the head is तो अब ये सीड़ी जो है न ये दिवार से कितने पास से लिए पर इसको find out करना है तो I think ये विलिए तोड़ी सी लंबी टाइम लगे गया इस पर इसलिए इसको next studio पर चोड़ते हैं तो आज के लिए I think एकना काफी है इसको समझ दिए कोश़ करें आप अच्छी तरह समझे तो इस तरह के question लाजिमी एक दो फूट लाजिम तो आज के लिए तनकाफी है जिम दोस्तों को वीडियो पसंद आई हैं समझ गया हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत बुलिएगा Thank you for watching